तो सबसे पहले आप सभी महत्वाकांक्षी लीडर्स को मेरा प्यार भरा नमस्कार। जय हो गो डायमंड, भारत माता की जय हो, सेफ शॉप की जय हो। दोस्तों, मेरा नाम AMRISH GAJMER और मैं वेस्ट बंगाल का रहने वाला हूँ, फ्रॉम इंडिया। और SAFE SHOP BUSINESS में मेरा पिछले सात सालों से मैं लगातार काम कर रहा हूँ और SAFE SHOP BUSINESS में एज ए DIAMOND LEADER हूँ। और आज हम सीखेंगे eight step training, Friday training की जो स्लाइड है और उसको मैंने भरपूर प्रयास किया और एक दिन में ये चीज हो नहीं सकता। धीरे धीरे आप मतलब मेरा एक ही लक्ष्य है कि आने वाला महीने दिन के अंदर अंदर आप सभी लीडर्स, प्रत्येक लीडर ट्रेनिंग मीटिंग में मतलब आप लोग परफेक्ट हो। इसीलिए आज का जो ये मीटिंग्स है ये स्पेशली आप लोगों को एक एक स्लाइड आपको बताने के लिए है कि आप कैसे कौन सा स्लाइड में क्या बोले, आपके दिमाग में कोई भी स्लाइड आपके दिमाग में आए तो आप कैसे कैसे आ, उस चीज को, वो स्लाइड आती है आपके मन में क्या विचार आना चाहिए और विचार के साथ आपको क्या बोलना है, वो चीज हम क्या है, हम सभी एक ही तरीके से बोलेंगे, कोई अपना तरीके से नहीं डालेंगे, सही है। तो इसलिए ये डेमोन्स्ट्रेशन वीडियो है। थॉमस अल्वा एडिसन ने भी बल्ब का आविष्कार करने के लिए दस हजार बार प्रयास किया है ना, तो हम भी प्रयास कर रहे हैं, हमारे प्रत्येक लीडर है eight step training, Friday training दमदार तरीके से दे पाए। तो मैं, मेरा समझाने का प्रयास ये पहली बार है और आज मैं आप सभी को एक एक स्लाइड में क्या क्या बोलना चाहिए समझाने का आ, मैं प्रयास करूँगा दोस्तों। और मैं भी चाहे दस बार लगे चाहे सौ बार लगे, लेकिन परफेक्ट तो आप लोगों में करके रहूँगा, मैंने भी संकल्प लिया हूँ, सही है। तो बहुत बहुत धन्यवाद, बधाई हो। तो सबसे पहले आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद, क्योंकि आपने अपना बहुमूल्य समय निकाल करके आज की सुबह के सात बजे सेशन पर आप लोग अटेंड कर रहे हैं। तो एक ही चीज है कि आप लोग जीवन में बहुत आगे बढ़ना चाहते हैं, SAFE SHOP BUSINESS में डायमंड बनना चाहते हैं और कैपिंग अचीवर बनना चाहते हैं, जिससे आप अपना जीवन को बहुत बेहतर तरीके से, है ना, अपना जीवन को, लाइफ स्टाइल को जी सके, अपना परिवार बच्चों के लिए खुशियाँ जो है पैसे से जो मिलने वाली खुशियाँ आप दे सके। लेकिन मैं आपको बताना चाहूँगा दोस्तों कि हम सभी यहाँ पर इस बिजनेस में पैसे ही कमाने के लिए आए हैं, लेकिन मुझे पूरा विश्वास है आने वाला जब आप जब डायमंड बन जाएँगे ना, उस दिन आप जो आप बन जाएँगे, आपका जो व्यक्तित्व बन जाएगा, जो आपके अंदर नॉलेज होगी, जो आपके अंदर में गुण होगा, जो विचारे होंगे, है ना, वो सबसे बड़ा आपका एसेट होगा, संपत्ति होगा। अभी आपको एहसास भी नहीं है दोस्तों, बस आप चलते जाइए लगातार SAFE SHOP BUSINESS में धैर्य रखते हुए, मेहनत करते हुए, सीखते हुए आप आगे बढ़ते जाइए, चाहे कुछ भी हो जाए, है ना। सिस्टम बोलता है, महागुरु जी माधव सर भी बोलते हैं कि आप सारा अपने कामों को करते हुए, है ना, समय निकाल करके क्या है, यदि आप जितना प्रतिशत सिस्टम को आप महत्व दोगे उतना ही प्रतिशत आपको सिस्टम भी महत्व देगा, है ना। यदि आप सिस्टम को हंड्रेड परसेंट दोगे तो सिस्टम आपको टू हंड्रेड परसेंट देगा। तो उस मामले में आ, जो है ना अप्लायंस बोलते हैं कि यदि उड़ सको तो उड़ो, उड़ सको तो उड़ो, उड़ान भर के आप SAFE SHOP BUSINESS में बहुत फास्ट तरीके से आप डायमंड बन सकते हैं दो साल तीन साल के अंदर में, है ना। और उड़ ना सको तो दौड़िए, दौड़ो, है ना? उड़ने का, यानी उड़ने का मतलब क्या है कि जो लीडर आज दस बारह घंटा SAFE SHOP में ज़बरदस्त फुल टाइम दौड़ रहा है, वो उड़ रहा है। लेकिन जो लीडर उड़ नहीं पा रहा है, नौकरी कर रहे हैं, तो कम से कम तीन चार घंटा तो दे ही रहा है। तीन चार घंटा प्लान दिन में दो प्लान कर रहा है, एक प्लान कर रहा है, तीन प्लान कर रहा है, तो वो दौड़ रहा है, सही है। तो उड़ ना सको तो दौड़ो, तो कम से कम दो तीन चार घंटे में प्लान तो दिखाओ, फॉलोअप तो करो, काम तो करो, लेकिन प्रयास करो आप, है ना। और दौड़ो, और दौड़ ना सको तो चलो, मतलब दौड़ भी ना पाए तीन चार घंटा में दो तीन प्लान भी ना दिखा पाए, तो एक तो प्लान दिखाओ, चलो तो सही, कम से कम सेफ साहब का एक तो प्लान दिखाओ। और हम सभी अपने सपने के लिए यहाँ पर आए हैं, तो क्या हमारा एक प्लान दिखाने के लिए हमसे प्रार्थना करना पड़ेगा? नहीं, हमें समझनी पड़ेगी, हमें अपना ज़िम्मेदारी उठानी पड़ेगी। तो इसीलिए चलो, और चल भी ना सको तो रेंगो, मतलब कूनी के बल आप रेंग सकते हो। इसका मतलब आप ट्रेनिंग मीटिंग अटेंड करो, किताब को पढ़ो, बिज़नेस को सीखो। तो ये क्या है, रेंगना हो गया। आपने प्लान एक भी नहीं दिखाया तो रेंगना, लेकिन कभी भी बिज़नेस को क्विट नहीं करना। ये सारा चीज करते हुए आप सेफ सब बिज़नेस में आने वाला चार से पांच साल आप समर्पण भाव से काम करते हैं, तो वो दिन दूर नहीं है कि आप एक परफेक्ट लीडर बनेंगे, आप डायमंड भी बनेंगे, और एक दिन आपका नाम रोशन होगा, आप कैपिंग अचीवर बनेंगे, और आप अपने परिवार का जो सपना, जो जीवन भर का जो सपना आपने सोचा है, वो सपना आने वाला पांच से दस सालों में आप अचीव कर पाएंगे। दोस्तों, कोई भी फील्ड ऐसा नहीं है जहां पर आप बिना सीखे, बिना समय दिए, बिना मेहनत किए आप चाहें कि वहां से पैसा मिल जाए, तो इस धरती में तो शायद ऐसा अवसर कहीं है नहीं, है ना। लेकिन आप जैसे और हमारे जैसे लोग जहां से उम्र निकल चुका है, पढ़ा लिखा नहीं है, अनपढ़ है, आपके पास पूंजी नहीं है, पैसा ही नहीं है बिजनेस करने के लिए, आपके पास कोई एक्सपीरियंस नहीं है, है ना, आप हार चुके हैं, तो फिर भी आपको SAFE SHOP एक ऐसा अवसर आपको मिला है। ये सारे का सारा हमारे पास में गुण ना होने की वजह से भी हम SAFE SHOP बिजनेस में क्या हो सकते हैं, यहाँ पर अमीर बन सकते हैं। कितने बड़ा सौभाग्य हम सभी को देखो दोस्तों, आप SAFE SHOP जैसा प्लेटफॉर्म ना होता दोस्तों तो कहीं ना कहीं हमारे सपने अधूरे के अधूरे रह जाते, और जिस घिसी पिटी जिंदगी हम जी रहे हैं ना, उसी काम को ही हम चाहे मन करे चाहे मन ना करे, हमको दुखी होके भी करते करते हमें जीवन में ऐसे ही चला जाना होता है। तो इसीलिए समय के महत्व को जानते हुए, एक अवसर की कीमत को जानते हुए, अपने सपनों की कीमत को जानते हुए, सिखलाई करके ही हम जीवन में आगे बढ़ सकते हैं। तो इसीलिए हमें 101% ऑनेस्टी, ईमानदारी के साथ SAFE SHOP बिजनेस को यहाँ पर काम करना चाहिए दोस्तों। तो इसीलिए जो पार्ट हम लोग सीखने वाले हैं आज, जो एक एक चीज सीखने वाले हैं, वो eight step training, Friday training कितना ज्यादा महत्वपूर्ण है, और ये इसी के ऊपर निर्भर है दोस्तों कि हम कितना जल्दी हम सफलता प्राप्त कर सकते हैं और अपने, है ना, सपनों को पूरा कर सकते हैं। तो आइए एक एक चीज में आप लोगों को बताने का मैं प्रयास करूंगा, कौन सा स्लाइड में कौन सा चीज बोलना है। तो तैयार है दोस्तों आप सभी?
Thank you very much. क्या आप सभी की स्क्रीन दिखाई दे रही है? क्या आप सभी की स्क्रीन दिखाई दे रही है? हाथ खड़ा कीजिए। चलिए, बहुत बढ़िया, थैंक यू वेरी मच. तो सबसे पहले welcome to all of you Friday training. आप सभी को शुक्रवार की ट्रेनिंग पर स्वागत है दोस्तों। तो सबसे पहले हमने यहाँ पर देखा है जो पथ है ना, इंग्लिश में हम जैसे कि पहले P A T H path path बोलते थे, इसको इस पे एक सही उच्चारण है पथ। पथ का मतलब होता है दोस्तों राह, है ना। तो हमें एक ऐसा राह मिला है जहां पर हम एक गरीबी से हम अमीरी की दिशा की ओर जा रहे हैं दोस्तों, और हम सभी बहुत ही सौभाग्यशाली है दोस्तों। तो हमें हमें यहाँ पर किस चीज पर फोकस करना चाहिए? अभी पी ए टी एच, हमें सबसे पहले ये चार चीजों को सीरियल बताना है, यहीं पर हम व्याख्या नहीं करेंगे दोस्तों, ठीक है। हम आ, जो है गरीबी से अमीरी तक का रास्ता हम चुने हुए हैं, तो गरीबपुर से हम अमीरपुर जा रहे हैं। तो दोस्तों उसके बीच में जो राह है, जो रास्ता है दोस्तों, उसके बीच में ये चार जो स्टेप है हमारे जीवन में बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो इस चीज को हमको समझना है। तो क्या है? पी फॉर पेशेंस, पेशेंस का मतलब है धैर्य। दूसरा नंबर आपको बोलना है कि एफ फॉर एटीट्यूड, नजरिया, और टी फॉर टीचेबिलिटी, शिक्षण योग्यता, और एस फॉर ऑनेस्टी, ईमानदारी। ये चारों को चारों चीज हमें अपना जो रास्ता है हम चल रहे हैं डायमंड बनने की दिशा की ओर, ये चारों को चारों चीज हमारे इस फील्ड में और हम लोगों के जीवन में आगे काम आने वाली है। तो आइए एक एक करके मैं आपको आगे बाकी व्याख्या करने वाला हूं। तो पी पी का मतलब है पेशेंस। तो आप देख सकते हैं धैर्य सफलता की कुंजी है, धैर्य सफलता की चाबी है। याद रखिए कि बूंद बूंद से ही घड़ा भरता है दोस्तों। तो यहां पर अभी आगे क्या बोले, आगे तो कुछ लिखा है नहीं, तो हमें अपना ही काम का अनुभव से हमको बोलना है दोस्तों। तो कैसे हमें धैर्य कहाँ कहाँ रखना है, शेप्स ऑफ बिजनेस में जो एक्टिविटीज हम कर रहे हैं उसी से रिलेट करके ही हमको बोलना है दोस्तों, सही है। तो यहाँ पर जब हम काम करते हैं तो हमारा दिनचर्या क्या है, दिनचर्या में क्या करते हैं हम, लिस्ट बनाते हैं। लिस्ट बनाने के बाद हम इन्विटेशन करते हैं, निमंत्रण करते हैं लोगों को। तो निमंत्रण करने के बाद कई लोग आपको उस टाइम में मना कर देता है, कई लोग सुनने के लिए आपको है ना वो चाहते ही नहीं है, तो उस टाइम आपको बुरा भी लग सकता है। तो उस टाइम क्या है, आपका मन विचलित हो सकता है। तो उस टाइम में आपको धैर्य रखना है।
कि आपका, क्योंकि अभी आपने सही प्रकार से इनविटेशन करने का तरीका आपने सीखा नहीं है, या फिर आपने गलत तरीके से आप निमंत्रण कर रहे हैं तो वहाँ पर आप मायूस हो जाएँगे तो धैर्य खो रहे हैं। तो उस टाइम पर हमें धैर्य की आवश्यकता है, सही है। तो उस टाइम अपलाइन से बात करिए, अपना अपलाइन को बताइए कि सर मैं निमंत्रण इस प्रकार से कर रहा हूँ, लेकिन लोग निमंत्रण स्वीकार नहीं कर रहे हैं, तो मुझे अच्छा नहीं लग रहा है सर, तो इसमें क्या करें? तो उस टाइम धैर्य रखते हुए अपने अपलाइन से पूछें तो आपको अपलाइन बताएगा। तो यहाँ पर इन्विटेशन जब आप करते हैं तो आप ज्यादा तोड़ मरोड़ करके, है ना, ज्यादा इसको कठिन बना करके आप मत करिए। सिंपल सी चीज है, आपका दोस्त है, साथी है, आपका रिश्तेदार है, वो उनके साथ में आपका दिल का रिश्ता है, है ना, तो उनको बोलिए, आप प्लान देखने के लिए तैयार कीजिए। उसके लिए एक ही चीज करना है कि मैं बहुत ही एक अच्छा सुनहरा सिस्टम में मैं काम कर रहा हूं और जो कि हमारा जीवन बदल कर रख देगा, और जो कि आप मेरे अच्छा दोस्त हो, साथी हो, इसलिए मैं चाहता हूं कि ये अवसर आपको मैं दिखाऊं। आप एक बार देखेंगे, देखने के कोई पैसे नहीं लगेंगे। आप सुनने के बाद इस बिजनेस को ज्वाइन करना या ना करना ये आपके हाथ में है, लेकिन आप बस थोड़ा सा समय निकाल करके यहाँ पर आपने प्लान देखना है। तो इस तरीके से आप नहीं बोले होंगे, पता नहीं कौन सा तरीके से बोले होंगे, तो वहाँ पर आप जब इन्विटेशन सही प्रकार से नहीं करेंगे दोस्तों, तो आपका वहाँ पर आपको धैर्य रखना है, सही है। तो सीखना है, इसमें समय लगेगा दोस्तों। दूसरा बात फिर, जब आप प्लान दिखाएँगे, जब आप प्लान दिखाएँगे तो आपको लगता है कि मैं मैंने तो सही प्रकार से प्लान दिखाया, उनको समझाए भी, लेकिन सामने वाले व्यक्ति विश्वास ही नहीं कर रहा है, तो आपका वहाँ पर प्लान फेल हो जाएगा, लोग ज्वाइन नहीं करेंगे, लोग भागना शुरू कर देंगे। तो वहाँ पर हमें धैर्य करने की आवश्यकता है दोस्तों। वहाँ पर कई लोग, मैक्सिमम लोग वहाँ पर टूट जाते हैं। प्लान दिखाया, एक दिखाया, पाँच दिखाया, दस दिखाया, तो हम लोग क्या है, जो लगातार ज्वाइन नहीं किए ना, तो हमारा धैर्य वहाँ पर होने लगते हैं हम, सही है। तो उस टाइम हमको धैर्य करने की आवश्यकता है, क्योंकि आप अभी नए हो, परफेक्ट नहीं हुए प्लान दिखाने में भी, लोगों को समझाने में, लोगों को दिल को जीतने के लिए, लोगों के अंदर में विश्वास डालने के लिए समय लगेगा ना। साइकिल भी जब आप सीखेंगे तो एक दिन में आप कहाँ सीट में बैठ करके चला पाएँगे। तो कोई भी काम करने के लिए दोस्तों धैर्य करने की आवश्यकता है, है ना। तो आप बोल सकते हैं कि प्लान दिखाते समय जब जब रिजल्ट ना आए तो उस टाइम हमें धैर्य रखना है, ठीक है। और काम करते हुए हम आगे रिजल्ट ना मिले तो उस टाइम हम छोड़ के सिर्फ सबको ना छोड़े, सिर्फ सबको उस टाइम पर अधिकतर लोग ना फोन ही नहीं उठाना बंद कर देते अपलाइन की, है ना, अपने रिश्तेदार जो भी है, उस टाइम आप समझ नहीं पाते दोस्तों। तो इसीलिए फिर भी हमें अपने टीम से बार बार मिलना है, उनको समझाना है, सिखाना है, सिस्टम की ट्रेनिंग मीटिंग में लाना है। तो धीरे धीरे जब वो काम सीख जाएगा तो उनका कॉन्फिडेंस लेवल हाई होगा, तो फिर उनका धैर्य शक्ति उस टाइम में काम आता है दोस्तों, सही है। तो इसीलिए ये अच्छे से मैं आपको बता रहा हूं कि जब आप प्लान बताएँ तो आप धैर्य के बारे में जब आप बताएँगे तो क्या है कि सिर्फ यहाँ पर पढ़ करके बताना हमारा मकसद नहीं है।
ये ऐसे देखा कि धैर्य सफलता की चाबी है, याद रखिए कि बूंद बूंद से घड़ा भरता है है ना। एक घड़ा में भी जो है बूंद बूंद टपकता रहेगा, उसको भरने के लिए टाइम तो लगेगा, तो पेशेंस रखिए। तो वहां पर हम कभी भी रिलेट करेंगे ना, लोगों से बात करेंगे ट्रेनिंग में, तो हमें रिलेट करना है उनके प्लान करने पर, इन्विटेशन करने पर, रिजल्ट ना आने पर, उस टाइम हमको धैर्य रखना है, ठीक है। तो इसीलिए उस, उस इस तरह से आप बोल सकते हैं दोस्तों, धैर्य सफलता की चाबी है, ठीक है। और यहाँ पर धैर्य रखने के लिए जो पांच चीजें यहाँ पर बताई गया, आप देख सकते हैं एस डब्ल्यू फाइव रूल्स। तो सबसे पहले आपने टॉप में देखा होगा सक्सेस रेशियो, है ना। तो सक्सेस रेशियो देख सकते हैं दोस्तों, किसी भी क्षेत्र में सक्सेस का एक रेशियो है, है ना। तो दस दस लोगों को आप जब यहां से इन्विटेशन करेंगे तो सात लोग आपका इन्विटेशन निमंत्रण को स्वीकार करेंगे, है ना। और सात लोगों को प्लान दिखाएंगे जब आप, तो उसमें से चार लोग तैयार होंगे, और चार लोग तैयार होंगे लेकिन उसमें से एक ही लोग डीडी देंगे। तो इस तरह के। तो दोस्तों कभी कभी हम क्या है कि हम उम्मीदें ज्यादा रख लेते हैं। हम दस लोगों को प्लान दिखाया तो हमारा फोकस किस में होती है दोस्तों, रिजल्ट में। हम आस करते हैं जिसको प्लान दिखाया वो ज्वाइन करें, और आस करना भी चाहिए, लेकिन आस के साथ साथ में पॉजिटिव रिजल्ट के साथ साथ में यदि निगेटिव रिजल्ट आता है तो उसके लिए भी हमको तैयार रहना चाहिए। तो अधिकतर लोग इसी में मायूस हो जाते हैं दोस्तों। दस लोगों को प्लान दिखाया, नौ लोग ज्वाइन नहीं किए, एक ही व्यक्ति वहां पर ज्वाइन किए, है ना। तो हम सोचते हैं कि भाई क्या हो रहा है। तो दोस्तों सक्सेस का एक रेशियो है, इसलिए यहाँ पर धैर्य के लिए यहाँ पर बताया गया है सम will come, कई लोग आएंगे। कौन लोग आएंगे यहाँ पर अभी सम will come, कैसे लोग आएंगे, जिसका जीवन में आगे बढ़ने का सोच हो, है ना, जिनका सपना हो, है ना, जिनका इच्छा हो पैसे कमाने की, जो एक अवसर को ढूंढ रहा हो, ऐसे लोग तो आएंगे, सही है। सम will not come, कुछ लोग नहीं आएंगे। कौन लोग नहीं आएंगे? सारे लोग आप जैसे हम जैसे नहीं होते दोस्तों। जीवन में आगे बढ़ने के लिए, हर चीज जिम्मेदारी उठाने के लिए, पैसे कमाने के लिए, है ना, तो वो संतुष्ट होने का वो दिखावा करते हैं, बहाना करते हैं। तो हमें लोगों को समझना है, तो उस टाइम हम लोगों को समझेंगे और लोगों के विचारों को समझेंगे, उनके व्यवहार को समझेंगे, तो हम कभी भी उस टाइम मायूस नहीं होंगे। सम will not come, कुछ लोग वही ऐसे लोग नहीं आते। सो what, इसलिए कुछ लोग जो नहीं आएंगे उसमें कोई आपको फर्क नहीं पड़ना चाहिए। आपका विश्वास में, आपका धैर्य में, आपका सपने में कोई असर नहीं पड़ना चाहिए, क्योंकि समवन is waiting. बहुत सारे लोग हैं आज भी भारत देश में कि पैसा कमाना चाहते, एक अवसर की आवश्यकता है। आज नौकरी कर रहे हैं लेकिन कहीं ना कहीं वो प्रार्थना कर रहा है कि वो इनकम से संतुष्टि नहीं है, क्योंकि उस पैसे से वो अच्छे घर नहीं बना पा रहे, अच्छे कार नहीं ले पा रहे, अच्छा जीवन शैली जी नहीं पा रहे। तो इसीलिए कहीं ना कहीं मन में भगवान से सुबह शाम प्रार्थना करते समय बोल रहा होगा कि भगवान मुझे कोई ना कोई तो एक ऐसा अवसर दे, तो मैं ऐसा अवसर मिले तो जीवन में बहुत बहुत आगे मेहनत करने वाला हूं। तो इस प्रकार का लोग इंतजार कर रहे हैं। तो जीवन में हम जब आशा करके कि कोई ना कोई तो डायमंड मिलेगा, कोई ना कोई तो डायमंड मिलेगा, देख आशा के किरण रख के जब आप आगे मेहनत करते दोस्तों, तो आपको ऐसे लोग मिलेंगे।
मैं भी 2015 में प्रार्थना ही कर रहा था, छह साल नौकरी हुआ था दोस्तों, इनकम कम थी जिसकी वजह से मेरा बहुत सारे ज़रूरत की चीज़ें पूरा हो नहीं पा रहा था, तो मैं एक्स्ट्रा पैसा कमाना चाहता था, तो एक प्लेटफॉर्म की आवश्यकता थी, तो अपने आप तो आएगा नहीं ना, तो मैं भगवान से प्रार्थना कर रहा था। तो ये कैटेगरी में मैं था, समवन is waiting, मैं भी इंतज़ार कर रहा था कि कोई ना कोई तो मिले ऐसा, तो भगवान ने मेरे जीवन में भेज दिया, है ना। तो जो जो लोगों ने प्लान मुझे नहीं दिखाया होता, ब्रिजमोहन सर ने प्लान नहीं दिखाया होता, सुनील सर, महेश सर ने मुझे गाइड नहीं किया होता दोस्तों, तो आप बताओ आज मैं डायमंड बनता, आज का मेरा सपना पूरा होता नहीं। तो इसीलिए ये बिज़नेस संभावना पर आधारित है। आप लगातार लगे रहिए, मेहनत करते रहिए, आप आशा का किरण आप हमेशा मन में बनाए रखिए, आप कभी भी उस टाइम में धैर्य तोड़ना नहीं है, है ना। तो सो स्टार्ट वर्क, इसलिए लास्ट में क्या है, सो स्टार्ट वर्क। आप मायूस नहीं होंगे, आप धैर्य खो देंगे तो काम ही स्टार्ट बंद, मतलब बंद कर देंगे ना काम। लेकिन आप मन में विश्वास रखेंगे और धीरज धीरज रखेंगे आप, तो आप अपना काम को लगातार जारी रखिए। ये प्रोसेस सिर्फ़ आपके साथ नहीं हो रहा है। मैं डायमंड हुआ तो मेरे साथ भी लगातार 28 लोगों ने मना किया, तो उस टाइम मैं भी धैर्य खो रहा था, लेकिन मेरे को अपलाइन ने बता दिया था कि धीरज खोना नहीं है। आपका मेन मकसद क्या है? हारना नहीं है। आपका मेन मकसद है डायमंड बनना, पचास लाख रुपए कमाना, चालीस साल का काम आपको पाँच साल के अंदर में उतना इनकम कमा करके दिखाना है। दोस्तों आज इस अवसर को हम छोड़ देते हैं तो चालीस साल में भी हम पचास लाख रुपए, एक करोड़ रुपए नहीं कमा पाएँगे। लेकिन आज इस अवसर में धैर्य रख करके सीखते हुए आगे लगातार उम्मीद के साथ बढ़ते रहेंगे तो पाँच सालों में वो काम हो जाएगा जो चालीस साल में नहीं होने वाला है। तो दोस्तों धैर्य तो रखना पड़ेगा। तो इसीलिए लगातार मन में उम्मीद बनाए रखिए, लगातार है ना आगे काम करते रहिए, और तब तक आप इस बिज़नेस में काम करना है दोस्तों जब तक आप यहाँ पर अमीर ना बन जाओ, क्योंकि अमीरी बनने का एक रास्ता आपको यही मिला है, सही है। तो इसीलिए स्वामी विवेकानंद जी का एक यहाँ पर देख सकते कोट्स, उठो जागो और तब तक नहीं रुको जब तक लक्ष्य प्राप्त ना हो जाए, है ना, जब तक कि लक्ष्य ना प्राप्त हो जाए। तो दोस्तों हम सभी का लक्ष्य क्या है? डायमंड बनना। लेकिन डायमंड बनने से जो पहले हमारा जो सीढ़ी बनाया गया, स्टेप बनाया गया है, उस चीज को जब धीरे धीरे आप उस लेवल को अचीव करते जाओगे, आपके अंदर में आत्मविश्वास, कॉन्फिडेंस लेवल एकदम मज़बूत होते जाएगा। तो इसीलिए आप धैर्य रखते रखिए थोड़ा सा परिणाम के लिए भी दोस्तों। आप अभी फ्रेशर हो, आप सोच रहे हैं कि गोल्ड कब बनेंगे, तो वो है आप अपना मोरल को खुद डाउन कर रहे हो। आपको ये बोलना चाहिए कि मैं आज मैं फ्रेशर हूँ तो मैं ब्रोंज जल्द से जल्द बनूं। तो जल्द से जल्द ब्रोंज बनने के लिए प्रोसेस क्या है, वो सारा काम को लगातार करते हुए, काम करते हुए जब रिज़ल्ट ना आए उस टाइम भी हमको धैर्य रख करके काम करना है, सही है। तो इस ऐसे समय पर ही लोग धीरज खो देते हैं। तो हमेशा जब जब आपका रिज़ल्ट ना आए ना, तो उस टाइम हमेशा याद करना दोस्तों कि एस डब्ल्यू फाइव रूल्स क्या बताया गया था, कुछ लोग आएँगे कुछ लोग नहीं आएँगे, तो क्या हुआ, बहुत सारे लोग इंतज़ार कर रहे हैं, हाँ, तो स्टार्ट हमको काम स्टार्ट जारी रखना चाहिए। तो उस टाइम आप कभी भी मायूस नहीं होंगे, लगातार आप काम को जारी रखेंगे ना दोस्तों, तो आप ज़बरदस्त तरीके से आप आगे सफल हो ही जाएँगे दोस्तों।
तो इस चीज को इस तरह से आप बता सकते हैं, यही है। तो उठो जागो और तब तक मत रुको जब तक लक्ष्य प्राप्ति ना हो जाए, है ना। और दूसरा बात क्या है, P A T H, A for attitude. Attitude का मतलब क्या है दोस्तों, नजरिया। नजरिया का मतलब क्या है, नजर का इलाज तो मुमकिन है पर नजरिया का नहीं। जैसा तुम सोचोगे वैसे ही बन जाओगे। खुद को निर्बल मानोगे तो निर्बल और सबल मानोगे तो सबल ही बन जाओगे। स्वामी विवेकानंद जी, है ना। The secret किताब में भी बताया गया है दोस्तों, ये संसार में, ये संसार पूरा का पूरा क्या है, आकर्षण से भरा हुआ है, शक्ति से भरा हुआ है, है ना। सबसे बड़ा रहस्य क्या है कि जो हम जो विचार करते हैं ना, उससे हम जीवन में आकर्षण करते हैं। दोस्तों यदि हम कोई भी स्थिति में, यदि आप उस चीज में नकारात्मक सोचोगे, नकारात्मक कैसे, आपने प्लान दिखाया है ना, लोग ने मना कर दिया, तो आप तुरंत, लोग तो ज्वाइन ही नहीं कर रहे, मैं तो अभी लोग तो मना कर रहे हैं, आप फील करेंगे कि हाँ मैं तो बेइज्जती हो गया, हाँ लोग जुड़ ही नहीं रहे, तो बार बार आप वो सोचेंगे तो आपके पास बार बार वही रिजल्ट आने वाले हैं। लेकिन आपके अंदर में आत्मविश्वास रखना है, आपको जो नहीं चाहिए उसके बारे में आप बिल्कुल भी मत सोचिए, आपको जो चाहिए उस चीज के बारे में आप बार बार सोचिए और हर स्थिति में आपको सकारात्मक नजरिए से, नजरिया मतलब क्या है, कोई भी स्थिति से, कोई भी स्थिति में कोई भी घटना होती है, उस स्थिति में आप अच्छा निकालते हो वहां से, ना बुरा चीज निकालते हो, उसको बोलते हैं नजरिया। एक व्यक्ति ऐसा होता है कि हर सिचुएशन में भी वो कमी निकालता है, और एक व्यक्ति ऐसा होता है कि हर स्थिति में भी क्या होता है, बुरा से बुरा परिस्थिति में भी वहां से अच्छा ही निकालता है। तो जो अच्छा ही निकालना वो भी एक विचारधारा है, वो स्वभाव है, उसको बोलते हैं नजरिया। और वहां से बुराई निकालना, समस्या निकालना, है ना, और कॉन्फिडेंस को डाउन करना, वो भी एक विचार है, वो एक नजरिया है। यदि उसको निकालेंगे तो आप कभी आगे बढ़ नहीं पाओगे दोस्तों। तो इसीलिए हमेशा नजरिया कैसा रखना है, सफल। आपने हमेशा जब भी आपको असफलता मिले तो बड़ा सोचना है, आपको किसको देखना है दोस्तों, डायमंड को देखना है। जब यही सेफ्स ऑफ बिजनेस में जब है ना आ, Ajay Pandit sir universal crown ambassador, crown ambassador बने और 10 लाख से ऊपर का टीम अभी तक बना दिया, तो मैं भी तो इंसान हूं, मैं भी अपना सपना लेकर के आया हूं, मैं भी जरूर अपना सपना को पूरा करूंगा। हमेशा सफल लोगों को आप देखिए, असफल लोगों को मत देखिए, क्योंकि असफल लोग असफल चीजों को फॉलो करके असफल हुआ है और सफल लोग सफल लोग सफल चीजों को फॉलो करके सफल हुआ है। तो हमें कभी भी ये दिमाग क्या है, खाली दिमाग है, इसमें कचरा भरोगे, नकारात्मक विचार भरेंगे तो आपको हमेशा ये नकारात्मक विचार आपके अंदर में नकारात्मक स्वभाव लाएगा और नकारात्मक स्वभाव आपका आत्मविश्वास को बर्बाद करेगा और आप काम ही नहीं करेंगे दोस्तों। तो इसीलिए अच्छा नजरिया रखने के लिए हमेशा अपलाइन के साथ में रहिए, अच्छे किताबों को पढ़िए, अच्छी वीडियोस को सुनिए, लगातार अपलाइन की ट्रेनिंग मीटिंग को सुनिए, आपका नजरिया अच्छा हो जाएगा दोस्तों।
कभी कभी मेहनत तो खूब कर रहा होता है, लेकिन उनके मन में लगातार नेगेटिव विचार चल रही होती है तो नेगेटिव विचार उसको रोक देता है, उसका काम ही, है ना, आगे चल नहीं पाता दोस्तों। तो इसीलिए हमें अपना नज़रिया को बिल्कुल ध्यान करना है। टी फॉर टीचेबिलिटी टीचेबिलिटी का मतलब क्या है दोस्तों? एक अच्छा टीम लीडर अधिक लीडर बनाता है। शेप्स ऑफ़ बिज़नेस में आप आए हैं, इसको बोलते हैं M L M multi level marketing. That means क्या है? आप यहाँ पर आएँगे, लेकिन नौकरी की तरह ही अकेले ही काम करते जाएँगे। एक साल पहले भी आप अकेले प्लान कर रहे थे, आपका टीम कोई काम नहीं कर रही है। दूसरा साल में भी आप अकेले काम कर रहे हैं, अपना टीम कोई काम नहीं कर रहा है। तीसरा साल में भी आप अकेले काम कर रहे हैं, आपका टीम कोई काम नहीं कर रहा है। That means क्या है? सिर्फ़ आप अकेले ही काम कर रहे हो और अपने टीम को आपने सिखाई नहीं हो। तो इसका मतलब क्या है? हमें यहाँ पर सीखना है। सबसे पहले क्या सीखना है? सीखने के लिए लाखों चीज़ पड़ी हुई है, लेकिन SAFE SHOP बिज़नेस में सफल होने के लिए आपको क्या सीखना है? SAFE SHOP की बेसिक चीज़ें है है ना? DREAM SET करना, आप DREAM SET करना सीख लीजिए, है ना? आप यहाँ पर इनविटेशन लिस्ट बनाना सीख लीजिए। लिस्ट लगातार आपका लिस्ट कभी भी खत्म होना नहीं चाहिए। तो लिस्ट कैसे अप टू डेट रहे, हमेशा उसमें लोग ऐड होते रहे, उसको सीखना है। आप कैसे लोगों को निमंत्रण करें, उसको सीखना है। और आप कैसे बेहतर प्लान करें, उसको सीखना है। आप लोगों को कैसे फॉलोअप करें, उसको सीखना है। आईडी कैसे बनाएँ, प्रोडक्ट ऑर्डर कैसे करें, पेमेंट कैसे करें, समस्या आए, प्रॉब्लम हो तो सोल्यूशन कैसे करें, है ना? और यहाँ पर आप एट स्टेप ट्रेनिंग कैसे करें, आप को ट्रेनिंग में जाएँ और को ट्रेनिंग में ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को बिठाएँ और को ट्रेनिंग करना कैसे है वो सीखिए। दिशा ट्रेनिंग जाइए, वहाँ से सीखिए। कहीं भी जाएँगे तो यहाँ पर आप यहाँ शैक्षणिक योग्यता, आप अपना सीखने की कला आप अपना विकसित कीजिए। एक अच्छा टीम लीडर, यदि आप वाकई में डायमंड बनना चाहते हो तो आप सबसे पहले खुद ये काम सारा आप सीखोगे और अपने टीम में हर सप्ताह में होने वाले ग्रुप मीटिंग, हर हर एक महीना में होने वाले को ट्रेनिंग में आप अपने टीम को सिखाने का काम करोगे और लोगों को सिस्टम पर लाओगे, तब जाकर के आपका आने वाले टीम वो टीम लीडर बनेगा। आप अकेले उसको सिखाने से कभी भी बड़ा लीडर नहीं बन सकता। सिस्टम में वो ला करके, सिस्टम की ताकत दिखा करके दोस्तों आपको उस टीम को लीडर बना सकते हो। तो इसीलिए हमेशा सीखिए कि कैसे मैं अच्छा बेहतर प्लान कर सकूँ, मेरे पास लगातार लिस्ट कैसे अप टू डेट हो, मैं कैसे अच्छा से अच्छा लोगों को, है ना, ट्रेनिंग दे सकूँ। ये प्रयास आपका होना चाहिए। किसी भी क्षेत्र में ले लीजिए सर दोस्तों, आप वही क्षेत्र में वही व्यक्ति सफल हुआ है जिसने सीखने में उसने ध्यान दिया है। तो इसीलिए आपने शेप्स ऑफ़ बिज़नेस में आप आए हो दोस्तों, तो ज़रूर आप यहाँ पर सीखने में फोकस करना है। तो उसके लिए क्या चाहिए? आपके मन में उम्मीद, आपके मन में विश्वास, आपके मन में इच्छा शक्ति और कार्य, ये चीज़ करके आप यहाँ पर सीख सकते हैं दोस्तों। सही है।
और लास्ट में क्या है, एच फॉर ऑनेस्टी, ईमानदारी सदा सर्वोत्तम नीति होती है। अगर तुम सूरज की तरह चमकना चाहते हो तो पहले सूरज की तरह जलो। That means क्या है कि आप देख सकते हैं, हम जिंदगी परिवर्तन करने वाला अवसर हमें जीवन में मिला है। तो दोस्तों संसार में एक नियम है कि हम यदि ईमानदार रहे कोई भी काम के प्रति, हम अपने कोई भी काम हम करते हैं, छोटा से छोटा काम, छोटा से छोटा काम, तो हर छोटा काम में भी हम जब ईमानदारी दिखाने की हम वहां पर है ना शुरुआत कर देते हैं और पूरी विश्वास के साथ ईमानदारी के साथ उस काम को जिम्मेदारी लेकर के काम करते हैं, तो हमारे अंदर में ईमानदारी एक जैसा है ना अमूल्य चीज जो है, ये गुण हमारे अंदर डेवलप होती है। तो ईमानदारी खरीदने से नहीं मिलती है दोस्तों, ईमानदारी हमें अपने अंदर में पैदा करनी होती है। उसके लिए क्या करना पड़ेगा, जो कोई भी आपके सपने के लिए, आपकी सफलता के लिए, है ना, अपने टीम के लिए, आपके सपने के लिए, आपके सम्मान के लिए और लोगों की भला के लिए जो आपके हित में बैठता है, वो सारा काम जब आप काम करेंगे, उस काम करते समय आप टाल मटोल टाल मटोल नहीं करेंगे। कभी भी आप काम करेंगे तो आपको टाल मटोल करने का भी आपके पास ऑप्शंस होगा। उस टाइम आपने टाल मटोल नहीं करना है, उस टाइम आपने ईमानदारी दिखानी है। जब अपने टीम को मदद करने की बारी आई तो उस टाइम आप टाल मटोल कर सकते हैं, आप अपने जिम्मेदारी से भाग सकते हैं, उस टाइम आपने ईमानदारी दिखानी है। आपने अपलाइन ने बोला कि आपने कमिटमेंट में लिख दिया कि सर आज मैं दो प्लान करूंगा, आज मैं तीस मिनट किताब पढ़ूंगा, आज मैं पंद्रह मिनट वीडियो देखूंगा, सर आज मैं नोट्स बनाऊंगा, सर आज मैं अपने अंदर में ये गुण लाऊंगा, और आपने ऐसा बोल दिया तो आपने अपने वो ईमानदारी वहां पर दिखाओ, जो बोला है उसको करिए। तो इसीलिए दोस्तों आपको सफल होने के लिए और आपको जीवन में डायमंड बनने के लिए और अमीर बनने के लिए किसी और के जैसा आपको है ना, किसी और के साथ में आपको अपने आप को कंपैरिजन करने की आवश्यकता नहीं है। आप वो हर काम करिए ईमानदारी के साथ और किसी से तुलना मत करो। आप अपने आप को ऑब्जर्व करो कि मैंने जो बोला है, जो मैंने संकल्प किया है, उस काम को मैं वाकई में ईमानदारी के साथ कर रहा हूं कि नहीं कर रहा हूं। इस तरह से आपने जिस दिन सिर्फ सबके जो पांच प्रोसेस है उस काम को यदि आपने ईमानदारी के साथ करना शुरुआत कर दिया, ड्रीम आपने सेट किया, अच्छा से आपने DREAM SET किया है ना, और आपने लगातार LIST MAKING किया, लिस्ट लगातार अप टू डेट किए, आपने लगातार निमंत्रण करने का तरीका को सीखा, वहां पर आपने ईमानदारी दिखाया और रेगुलर आपने प्लान दिखाया, धैर्य रखते समय आपने बिल्कुल आपने ईमानदारी दिखाई और लगातार फॉलोअप किया और लगातार आप मेहनत किए दोस्तों, तो वो दिन दूर नहीं है दोस्तों कि आप इस बिजनेस में डायमंड ही नहीं, आप बहुत टॉप लेवल तक पहुंचेंगे।
तो इसीलिए दोस्तों ये business shapes of business shortcut से डायमंड बनने का और यूनिवर्सल क्राउन एम्बेसडर बनने का बिजनेस नहीं है। हम यहाँ पर सीख करके पूरी ईमानदारी के साथ अपने टीम को सिखा करके, हर किसी को सपना दिखा करके जब हम यहाँ पर आगे बढ़ते हैं और वो सारे काम पर हम जब ईमानदारी दिखाते हैं, तब जाकर के हम जबरदस्त तरीके से सफल होते हैं। तो इस तरह से ईमानदारी किसमें दिखाना है, ये वाली बात इस तरह से आप बोल सकते हैं दोस्तों, है ना। और what to do, अभी what to do का मतलब क्या, क्या करें। अभी हम यहाँ पर वो रास्ते हैं, हम गरीबी से अमीरी तक जाने के लिए यहाँ पर आए हैं। तो उस टाइम पर हम काम करते समय कौन सा कौन सा चीज गुण है जो हमें उस टाइम अपनाना चाहिए। तो only three things gives you hundred percent success. जब आप प्लान करेंगे, जब आप काम करते हैं, उस टाइम तीन चीजें एक लीडर के अंदर में झलकना चाहिए, है ना, वो है ना आपके अंदर में वो दिखना चाहिए, वो चीज आकर्षित होता है आपकी, है ना, क्वालिटी को, आपके अंदर में जो डेवलपमेंट लीडरशिप का वो जबरदस्त ये चीज निखार ला देता है। वो चीज क्या है, 90% एक्साइटमेंट। जब भी आप काम करिए, हमेशा खुश होकर के काम करिए दोस्तों। आप मायूस होकर के काम करेंगे तो कभी भी आप सफल नहीं होंगे, क्योंकि हमेशा व्यक्ति कितना भी दुखी व्यक्ति हो, कितना भी परेशान व्यक्ति हो, वो हर कोई व्यक्ति आदमी खुशी इंसान, हंसते खेलते आदमी इंसान को और हमेशा खुशनुमा इंसान को ही पसंद करता है। तो इसीलिए आपको 90% एक्साइटमेंट होने के लिए आपने क्या करना है दोस्तों, आप समस्या पर फोकस मत कीजिए, आप आने वाले सफलता पर फोकस कीजिए कि आने वाला दिन में यदि आप उम्मीदें बनाए रखेंगे कि आप अपने आप में, मन में, विचारों में आप ये सब बोलेंगे कि मैं ब्रोंज बनने वाला हूं, मैं सिल्वर बनने वाला हूं, मैं प्लैटिनम बनने वाला हूं, मैं गोल्ड बनने वाला हूं, वाह अभी तो मैं पर्ल बनने वाला हूं, वाह अभी तो मैं कोरल बनने वाला हूं, टोपाज बनने वाला हूं, अभी तो ज्यादा स्टेप नहीं, मैं डायमंड भी बनने वाला हूं। बार बार इस चीज को पाने के लिए एक उम्मीद आप बनाते हैं, जो चीज पाने के लिए आप एक्साइटमेंट के साथ जब आप है ना काम करते हैं, उस चीज को बार बार सोचते हैं, तो आपके अंदर में सकारात्मक विचार आएंगे, तो हमेशा आपके अंदर में वो जोश दिखेगा दोस्तों। तो इसीलिए कभी भी आप जब बोलेंगे, आपके शब्दों में विश्वास ताकत कब होगा, जब आप सकारात्मक रहेंगे, आप जीवन में आशावादी बनेंगे। और जीवन में किसी को भी प्लान फॉलोअप करने के लिए जब जाते हो दोस्तों, तो आप उनको मांगने के लिए नहीं, उनको जिंदगी परिवर्तन करने के लिए जा रहे हो। इस टाइप का आप विचारधारा अपने अंदर, अपने अंदर में लाएंगे तो 90% एक्साइटमेंट, जोश आपके अंदर में आ जाएगा दोस्तों, है ना। जोश लाए तो, लेकिन कैसे लाए, तो उसके लिए भी मैं आपको बता रहा हूं। और 8% टेक्निक्स, यहां पर एक्साइटमेंट तो हो गए, लेकिन आपने यहां पर DREAM SET नहीं किया, आपने, आपने LIST MAKING नहीं किया, आपने इन्विटेशन का तरीका नहीं सीखा, प्लान सीखा नहीं, फॉलोअप करना सीखा नहीं, रजिस्ट्रेशन करना सीखा नहीं, है ना, ऑब्जेक्शन हैंडलिंग सीखा नहीं आपने, है ना, अपलाइन के साथ तालमेल बनाना नहीं सीखा। तो ये 8% टेक्निक में आता है दोस्तों। इसमें आपको 100% क्या है टेक्निक्स में 8% टेक्निक में फोकस करना होगा। यदि आप इसमें नहीं सीखेंगे तो आपको सफलता हंड्रेड परसेंट नहीं मिलेगी। और तीसरा नंबर क्या बताया गया है? टू परसेंट फाइन ट्यूनिंग हमेशा अपने अपलाइन के साथ, अपने डाउनलाइन के साथ अच्छा व्यवहार कीजिए। अच्छा व्यवहार करके अच्छा तालमेल बन सकता है। अच्छा व्यवहार से अच्छे रिश्ते बनते हैं, अच्छे रिश्ते से अच्छे तालमेल बनते हैं। तब तालमेल बन करके जब जाके हम आगे बड़ा काम कर सकते हैं दोस्तों, सही है? तो इसीलिए हमेशा आगे SAFE SHOP में काम करते समय ये तीन चीजों के हमेशा याद रखना, हमेशा 90 परसेंट एक्साइटमेंट रहे, हमेशा काम को सीख के काम करें, अपने अपलाइन से, अपने टीम से हमेशा तालमेल बना करके काम करिए। दोस्तों यहाँ आप देख सकते हैं डायमंड, हम सभी यहाँ पर डायमंड के लिए, हम डायमंड बनने के लिए यहाँ पर हम जा रहे हैं दोस्तों, है ना? तो डायमंड बनने के लिए जो है ना की, यानी कि सक्सेस जो है, सक्सेस का जो की है, सफलता को जो चाबी है, वो चीज जो यहाँ पर बताया गया है आपका ये eight step training. Eight step training में आप देख सकते हैं।